Hi everyone, welcome to my channel. अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पर आपको अलग अलग competitive exams की, स्पेशली सीजी के एग्ज़ाम्स की इंफॉर्मेशन देती हूँ और थोड़ी थोड़ी पढ़ाई भी हम करते हैं tricks के साथ। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। आज हम शॉर्ट में पढ़ेंगे जनजाति के जो लोक नृत्य होते हैं उनसे संबंधित देवता के बारे में। कभी कभी ये पूछ दिया जाता है कि ये जो नृत्य है जो ये ट्राइब करती है वो किस देवता के लिए करती है, तो इसे हम trick के साथ याद करने की कोशिश करते हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने जनजाति और उनका पेय पदार्थ डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला जो नृत्य आता है उसका नाम है घोटूल नृत्य। आपको पता होगा ये जो घोटूल नृत्य है ये मुड़िया जनजाति करती है। गोंड मुड़िया बेसिकली उनका जो घोटूल होता है वहाँ पे ये नृत्य होता है। इसके देवता कौन है? इसके देवता है लिंगोपेन। इन लोग लिंगोपेन को क्या है, म्यूजिशियन भी मानते हैं। ये सवाल भी आ चुका है कि लिंगोपेन जो देवता है वो एक म्यूजिशियन है, तो ये बात बिल्कुल सही है, तो ये आपको याद रखनी। अच्छा, अब ये घोटूल और लिंगोपेन कैसे याद करेंगे? तो आप याद रखेंगे टूल और पेन। देखो लिखने के लिए क्या चाहिए, लिखने के लिए कौन सा टूल चाहिए होता है, हमको चाहिए होता है पेन। तो इसी तरह से ये टूल है और हमें चाहिए पेन, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको याद रखेंगे। ये हो गया आपका घोटूल यानी कि टूल पेन। किसके लिए देवता है, इसके देवता कौन है? तो इसके देवता है लिंगोपेन, जो म्यूजिशियन के नाम से भी जाने जाते हैं। अब देखिए दूसरा आता है ककसार नृत्य। ये अबूझ माड़िया जनजाति करती है और माड़िया जनजाति भी, मतलब मुड़िया जनजाति भी करती है ककसार नाम से। ये किसके लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है लिंग देव के नाम से। लिंगोपेन ऊपर वाले थे यानी घोटूल के थे, जो ककसार है वो लिंग देव के लिए होता है। तो इसको कैसे याद रखेंगे? तो इसको हम याद रखेंगे कलिंग से। आपको पता होगा उड़ीसा को कलिंग भी कहा जाता है, तो आप इसको कलिंग से याद रखेंगे, ठीक है, कलिंग। इस तरह से ये आपको याद हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से याद होगा हमारे को क्या, ककसार और लिंग देव, कलिंग, ठीक। अच्छा, इसके बाद अगर हम आते हैं तो अब हमें मिलेगा क्या, माओपटा नृत्य। माओपटा नृत्य किस देवता से संबंधित है? तो ये है सिरहा देव। कौन है? सिरहा देव। तो आप इसको कैसे याद करेंगे? आप याद करेंगे मासी। मौसी होती है ना हमारी, उनको हम कभी कभी मासी भी बोलते हैं, तो वही है माओपटा सिरहा देव मासी। जहाँ पे भी आपको माओपटा नृत्य दिख गया, सिरहा उनके देवता होते हैं। याद रखिएगा, मैं यहाँ पर ये नहीं बता रही हूँ कि ये नृत्य किस जनजाति से संबंधित है, मैं बता रही हूँ कि ये जो लोक नृत्य है वो किस देवता से संबंधित है, तो इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये माओपता वैसे ये भी मुड़िया से संबंधित है। आपके जो घोटूल हैं, ककसाड़ है, माओपटा, ये सारे जो हैं ये मुड़िया जनजाति के लोक नृत्य हैं।
ठीक है, तो आप कैसे याद रखेंगे इसको? मासी से, ठीक, याद हो जाएगा। एक दो बार आप इसको सुनेंगे, revise करेंगे तो बिल्कुल आपको याद हो जाएगा। उसके बाद है आपका खम्ब स्वांग और इसके देवता हैं खंडरा देव। तो ख से खम्ब, ख से खंडरा, ऐसे तो आप याद रख सकते हैं, या फिर आप इसको ख ख भी याद रख सकते हैं, ख ख, या फिर सिर्फ ख ख ही याद रखेंगे तो भी चल जाएगा, है ना। या फिर सिर्फ खंड भी याद रखेंगे, इधर का ख इधर का ड, इसमें भी खंड है, खम सॉन्ग यानी खंडरा देव। ये इस तरह से आपको याद हो जाएगा। जब स्टार्टिंग लाइन सेम रहती है, स्टार्टिंग का कहना चाहिए लेटर सेम रहता है, तो थोड़ा ईजी हो जाता है याद रखने के लिए। अच्छा, आखिरी है आपका मड़ई नृत्य। इसके देवता कौन है? तो ये है अंगादेव, ठीक है, काष्ठ के बने हुए होते हैं अंगादेव, तो ये है अंगादेव। कैसे याद रखेंगे? तो आप इसमें याद रखेंगे मंगा। क्या याद रखेंगे? मंगा या मांगा। देखो एक सॉन्ग है ना, मंगा यही दुआवा में चन्ना तू मैनू मिल जा, बस उसी तरह से मंगा या फिर मांगा। मैंने किसी से कुछ मांगा, मैं किसी से कुछ मांग रही हूँ, तो वो क्या है? मड़ई और अंगा। तो इस तरह से ये आपको पूरा याद हो जाएगा। चलिए एक बार हम इसका क्या करते हैं, रिवीजन कर लेते हैं। तो घोटुल को हमने देखा टूल के साथ क्या जुड़ेगा आपका? पेन। इस तरह से अब याद रखेंगे। ककसाड़ यानी लिंगदेव यानी कि कलिंग, ठीक है। माओपटा सिरहादेव यानी कि मासी। खम्ब स्वांग खंडरादेव यानी कि ख, खाली ख, ये आपको याद रखना है। या फिर आप इसको खरा भी याद रख सकते हैं। कैसे याद रख सकते हैं? खरा, खारा पानी होता है ना, खरा खरा, ये सौदा खरा खरा आपको सॉन्ग याद ही होगा, तो खरा भी याद रख सकते हैं। ये यहाँ से ख और यहाँ से र, ठीक है, ऐसे भी याद होगा। उसके बाद जो आपका मड़ई है और अंगदेव, मैंने कहा मंगा। तो इस तरह से आप इजी करके चीज़ों को पढ़ेंगे ना तो आपको जल्दी याद होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, ताकि आपको आगे भी मैं ऐसे ही छोटी छोटी tricks के साथ पढ़ाती रहूँ। Thank you.